तो इन्फिनिक्स को जो है लग रहा है बहुत ही ज़्यादा फॉर्म में है, क्योंकि इन्फिनिक्स का नोट 12 सीरीज जस्ट लॉन्च हुआ, अभी भी सेल में भी नहीं गया, इसके अंदर ही इन्फिनिक्स का hot 12 play लॉन्च हो गया। तो hot play series को अगर देखिएगा, इन्फिनिक्स का बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर एक सीरीज है। इसका अगर रेटिंग देखिएगा, हर एक फोन का वन लाख प्लस आपको रेटिंग देखने को मिलता है। तो hot 12 play जो है आपको आठ हज़ार पाँच सौ रुपया में देखने को मिलेगा, चार जीबी रैम चौंसठ जीबी इंटरनल के साथ। तो हे गाइस, सब लोग कैसे हो? tech samon यूट्यूब चैनल से मैं samrat. तो अगर आप देखिएगा ये प्राइस कैटेगरी के अंदर और भी काफी अच्छा फोन देखने को मिलता है। जैसा अगर आप देखिएगा माइक्रोमैक्स की तरफ से माइक्रोमैक्स का in 2b लॉन्च हुआ था बहुत दिन पहले, ये फोन आज के दिन में भी आठ हजार पाँच सौ रुपया में ही देखने को मिल रहा है, चार जीबी रैम चौंसठ जीबी इंटरनल के साथ। दोनों फोन के अंदर काफी ज्यादा आपको सिमिलरिटी भी देखने को मिल जाएगा। तो कंप्लीट video देख लीजिए, तो आपके लिए कौन सा फोन सही हो सकता है ये भी जानने को मिल जाएगा ये video से। चलिए देख लेते हैं कंप्लीट video. तो दोस्तों इन्फिनिक्स का hot 12 play किसी तरह कोई बैंक ऑफर के साथ लॉन्च नहीं हुआ, इसलिए देखिएगा आपको मैक्सिमम फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का 5% कैशबैक का ऑफर ही देखने को मिलेगा। बट अगर आप सेम टाइम देखिए माइक्रोमैक्स का in 2b generally आठ हज़ार पाँच सौ रुपया में ही देखने को मिलता है, बट फ्लिपकार्ट में कुछ ना कुछ ऑफर की टाइम ये फोन का प्राइस आठ हज़ार रुपया होते देखने को मिलता है, प्लस टेन परसेंट ऑफ काफी सारा टाइम देखने को मिलता है। तो ये सब कुछ मिला के देखिएगा ना, ये फोन तकरीबन आपको सात हज़ार दो सौ रुपया तीन सौ रुपया में आराम से देखने को मिलता है। डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की पर अगर गौर कीजिएगा तो इन्फिनिक्स वालों ने हमेशा काफ़ी अच्छा काम करते आ रहा है। ये फोन का भी अगर आप डिजाइन देखिए काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुकिंग वाइज एक डिजाइन देखने को मिल रहा है। एंड मुझको पर्सनली ये फोन का डिजाइन काफ़ी अच्छा लगा, ये प्राइस कैटेगरी वाइज देखा जाए तो। ये फोन में आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा, नीचे आपको स्पीकर ग्रिल देखने को मिल रहा है, सिंगल स्पीकर देखने को मिलेगा आपको, नीचे आपको माइक भी देखने को मिलेगा, single and dual SIM plus SD card same time आप यूज भी कर पाएंगे ये फोन में। सेम टाइम अगर micromax in 2b को देखिएगा, ये फोन का भी डिजाइन अच्छा एक डिजाइन देखने को मिल रहा है, बट बहुत ही एक अट्रैक्टिव लुकिंग डिजाइन नहीं है, बट फिर भी जो है ओवरऑल एक डिसेंट क्वालिटी का डिजाइन देखने को मिलते देखने को मिलेगा। एंड इधर आपको एक टेक्सचर या पैटर्न देखने को मिलेगा जिससे आपका हाथ में भी अच्छा ग्रिप देखने को मिलेगा ये फोन का। ये फोन में भी टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा, इधर भी नीचे आपको देखिए माइक देखने को मिल रहा है, बट स्पीकर ग्रिल देखिए आपको बैक प्लेट में देखने को मिल रहा है, इसलिए जो थोड़ा मुझको ये चीज़ वियर्ड लगा डिसीजन। बट सेम टाइम इधर आप dual SIM plus SD card भी ये फोन में यूज कर सकते। दोस्तों डिस्प्ले की बात किया जाए तो माइक्रोमैक्स का ये फोन में 6.5 इंच का एक एच डी प्लस रेजुलेशन का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है, I P S L C D display, sixty hertz refresh rate के साथ। एंड इधर अगर आप देखिए एक ड्यू ड्रॉप नॉच देखने को मिल रहा है। इस बजट में पांच होल भी देखने को मिलता है, ड्यू ड्रॉप नॉच भी देखने को मिलता है, तो उतना कॉम्प्लेन का एरिया नहीं है इस तरह का फोन के लिए। बट सेम टाइम अगर इन्फिनिक्स को देखिए, इन्फिनिक्स वालों ने बहुत ही अच्छा काम किया, 6.8 इंच का आसपास का मतलब बहुत ही बड़ा एक डिस्प्ले है, same time H D resolution का ये भी डिस्प्ले, बट इधर अगर देखिए पांच होल आपको देखने को मिल रहा है, किसी तरह नॉच नहीं है, 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल रहा है। तो सब कुछ लेकर अगर कॉम्बिनेशन को देखा जाए ना, इस बजट में इन्फिनिक्स का ये फोन में one of the best display आपको देखने को मिल रहा है, तो इस मामले में इन्फिनिक्स को ऑब्वियसली थम्स अप देना चाहिए। दोनों फोन में आपको पीछे फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों video का बाकी पार्ट में जाने के पहले एक बात बोलना चाहता हूँ, आप लोग video देखते हो चैनल सब्सक्राइब नहीं करके चला जाते हो, इसलिए देखिए चैनल में व्यूअर्स टू सब्सक्राइबर का रेशियो एक परसेंट का भी नीचे चल रहा है, चैनल का हालत भी कुछ खास नहीं है, इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए तो आपको भी इस तरह video मिलता रहेगा ना, हम लोगों को भी जो चैनल ग्रो करने में हेल्प हो जाएगी। चैनल में विजिट करनी पता चलेगा व्यू बहुत ही कम आ रहा है। कुछ भी चीज़ जानना है नीचे कमेंट सेक्शन है, जाइए कमेंट कीजिए, कमेंट के आंसर देने के लिए ट्राई करूंगा। एंड ये video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, जितना ज़्यादा लाइक होगा स्पेशली ये video का व्यू ग्रो करने में उतना ही ज़्यादा हेल्प होगा। दोनों फोन में L P D D R four X RAM है एंड जितना पता चल रहा है दोनों में आपको E M M C five point one storage आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट अगर परफॉर्मेंस सेक्टर में देखिएगा दोनों फोन में आपको यूनिसोक का टी सिक्स टेन की तरह प्रोसेसर यूज किया गया, जो इस बजट वाइज देखा जाए तो एक बहुत ही अच्छा आपके लिए चॉइस है दोनों फोन में। इधर आपको कॉर्टेक्स का ए सेवेंटी फाइव बेस आपको सीपीयू देखने को मिल रहा है वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज में। सेम टाइम इधर आपको माली का प्रोबेबली जी फिफ्टी टू का जीपीयू देखने को मिल रहा है। तो सब कुछ लेकर बेंच मार्किंग स्कोर एन टू की पर तकरीबन दो लाख की आसपास आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए देखिएगा नॉर्मल टास्क इस बजट वाइज देखिएगा ना काफी ज्यादा अच्छा होते तो देखने को मिल जाएगा। सेम टाइम अगर लाइट गेमिंग मतलब अगर आप एक घंटे के लिए खेलना चाहते हैं हर दिन तो भी आप ये फोन को चूज कर सकते हैं। इस बजट वाइज एक ठीक ठाक ऑप्शन आपको मिल रहा है। एंड ओवरऑल देखा जाए तो as per the price performance sector में दोनों को ही थम्स अप देना चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट अगर कैमरा की बात किया जाए तो दोनों फोन काफी सिमिलर है, बट फिर भी अलग अलग से बात करते तो इन्फिनिक्स का ये फोन में प्राइमरी कैमरा तेरह मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा एंड दो मेगापिक्सल का एक depth sensing sensor and front में एट मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया। तो एट मेगापिक्सल ये चीज बहुत ही अच्छा लगा। इस बजट में जनरली पांच मेगापिक्सल का सेल्फी देखने को मिलता है इन्फिनिक्स बोलो के, इसलिए थम्स अप देना चाहिए। बट नॉर्मल अगर कैमरा का क्वालिटी देखिएगा, नॉर्मल इस बजट में जैसा मिलता है ठीक ठाक डे लाइट कंडीशन में पिक्चर आते देखने को मिल जाएगा, अच्छा ये क्वालिटी देखने को मिलेगा, बहुत कुछ एकदम खास नहीं है। इधर भी एच डी आर मोड बोलिए, पोर्ट्रेट मोड बोलिए, ये सब देखने को मिलेगा। ठीक ठाक कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी आपको फोटो के अंदर देखने को मिल जाता है। लो लाइट में बहुत कुछ खास आपको इधर से फोटो तो आते देखने को नहीं मिलेगा, हालांकि डेडिकेटेड लो लाइट मोड से थोड़ा बहुत आपको इंप्रूव फोटो में देखने को मिलता है। सेल्फी कैमरा को डे लाइट में तो अच्छा काम में ले पाएंगे, इवन लो लाइट में भी अगर ठीक ठाक लाइट हो तो आप इधर से थोड़ा बहुत इधर से भी काम चलाने की तरह फोटो ले सकते हैं। इधर भी portrait mode, H D R mode, beautification mode ये सब देखने को मिलेगा। Maximum video record hundred eighty P thirty F P S देखने को मिल जाएगा। स्लो मोशन सेवन ट्वेंटी पी के ऊपर देखने को मिलेगा। ई I S के बारे में कुछ डेटा नहीं है, जितना पता चल रहा है इधर नहीं है। एंड इस सेम टाइम टाइम स्लैब भी आपको देखने को मिल जाता है। बट सेम टाइम माइक्रोमैक्स का ये फोन को देखिए, इधर भी तेरह मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, दो मेगापिक्सल का इधर भी डेप्थ सेंसिंग सेंसर है, फ्रंट में पांच मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया। जिस टाइम में लॉन्च हुआ उस टाइम से मैं हर बार बोला था ये फोन में एक एट मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर होना चाहिए था, बट अगर आप देखिएगा आजकल तो दस हज़ार ग्यारह हज़ार रुपया का फोन में भी पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। एंड माइक्रोमैक्स का फोन का अगर आप पिक्चर क्वालिटी देखिएगा ना, ठीक ठाक क्वालिटी का आता है, मतलब ठीक ठाक डायनामिक रेंज, इसका साथ कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी ठीक ठाक देखने को मिलता है। एंड पिक्चर क्वालिटी भी डे लाइट में अच्छा ही आएगा। ये बजट का फोन में ऑब्वियसली लो लाइट में तो बहुत कुछ खास पिक्चर आते नहीं है, इसमें भी ऐसा ही देखने को मिलेगा। डेडिकेटेड लो लाइट मोड फिर भी है, जिससे हेल्प से थोड़ा बहुत आप थोड़ा पिक्चर का क्वालिटी एनहेंस कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा से भी आप ठीक ठाक डे लाइट में काम में ले सकते हैं। लो लाइट के लिए एक कैमरा सेंसर नहीं है, video कॉलिंग के लिए मेनली ये सेंसर को दिया गया। तो सब कुछ लेकर देखिएगा पिक्चर क्वालिटी ठीक ठाक ही आती है, ये फोन से भी देखने को मिलेगा। इधर भी मैक्सिमम हंड्रेड एट्टी के पर video रिकॉर्ड देखने को मिलेगा, स्लो मोशन भी देखने को मिल जाएगा। ई I S के बारे में कुछ डेटा ये फोन के बारे में भी जानने को नहीं मिल रहा है। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोनों फोन का ही कैमरा ठीक ठाक क्वालिटी का देखने को मिलता है, बट इन्फिनिक्स के पास 8 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर का एडवांटेज ऑब्वियसली देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर बैटरी की बात किया जाए तो इन्फिनिक्स का फोन में 6000 मिली एम्पियर की आपको बैटरी भी देखने को मिल रहा है, 10 वाट का चार्जर अडेप्टर इनबॉक्स दिया गया। ये चीज़ काफी अच्छा है इन्फिनिक्स का। सेम टाइम माइक्रोमैक्स का फोन में 5000 मिली एम्पियर की बैटरी है एंड इधर भी 10 वाट का चार्जर अडेप्टर इनबॉक्स देखने को मिलता है। ये दो फोन में किसी तरह क्विक चार्जिंग का सपोर्ट नहीं है, ये चीज़ मुझको थोड़ा मतलब डिसअपॉइंट किया। क्विक चार्ज इनबॉक्स नहीं देने पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट क्विक चार्ज का सपोर्ट देना चाहिए था, ये चीज़ थोड़ा अच्छा हो सकता था ये फोन का। And lastly software and UI की बात किया जाए तो इन्फिनिक्स का ये फोन में XOS base on Android 11 देखने को मिल रहा है। तो ये फोन जिस टाइम में लॉन्च हो रहा है इस टाइम में ऑब्वियसली आप लोग तो एक्सपेक्ट करेंगे एंड्रॉइड 12 के साथ ये फोन लॉन्च हो, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट वाला चीज़ है इन्फिनिक्स का। एंड ये फोन में एंड्रॉइड 12 का अपडेट मिलेगा या नहीं मिलेगा इसके बारे में भी कुछ डेटा नहीं है, बट सिक्योरिटी पैच अपडेट आपको ऑलमोस्ट 4-5 तो मिलेगा ही, ये आप कंफर्म हो सकते हैं। बट XOS को अगर देखिए काफ़ी ज़्यादा हेवी है, मतलब ऐसा ऐसा फीचर है जो फीचर आप यूज़ नहीं करेंगे बट फिर भी एग्जिस्ट करता है और एक ही काम को काफ़ी बार इधर उधर करके आपको करना पड़ता है। तो ये सब चीज़ को जो है XOS को काफ़ी ज़्यादा अभी भी पॉलिश करना जरूरी है। बट फीचर रिच यूआई है, बट मुझको उतना पसंद नहीं है ये सब रीजन के लिए। बट सेम टाइम माइक्रोमैक्स का फोन देखिए, ये फोन एंड्रॉइड 11 के साथ लॉन्च हुआ था, अभी भी एंड्रॉइड 11 के ऊपर ही रन कर रहे हैं। ये फोन में एंड्रॉइड 12 मिलेगा नहीं, ये आप कॉन्फर्म हो लीजिए। नियर अबाउट स्टॉक एंड्रॉइड की तरह यूआई के साथ ये फोन आ रहा है। पहले तो किसी तरह कोई सिक्योरिटी पैच अपडेट भी देखने को नहीं मिलता था, रिसेंट टाइम के अंदर एक मार्च का सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिल रहा है लेटेस्ट, ये चीज अच्छा है। एंड यूआई वाइज देखिएगा ना, नियर अबाउट स्टॉक एंड्रॉइड होने पर काफी ज्यादा एक पॉलिश्ड क्लीन आपको एक यूआई लुकिंग देखने को मिल रहा है। सेम टाइम कुछ माइक्रोमैक्स की तरफ से कस्टमाइजेशन का फीचर भी इधर ऐड किया गया, ये चीज भी आपको बहुत ही यूजेबल कुछ फीचर देखने को मिल जाता है। एंड सेम टाइम अगर देखिए किसी तरह ब्लोटवेयर ऐड ये सब भी देखने को नहीं मिलता है। काफी लाइट यूआई होने पर सॉफ्टवेयर यूजर यूज का जो एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, ये चीज में माइक्रोमैक्स एडवांटेज लेता है। तो ये है दोनों फोन। तो दोनों फोन के अंदर कौन सा फोन लेना चाहिए, तो ऑब्वियसली आपको जो फोन अच्छा लगेगा वो फोन आप ले सकते हैं, क्योंकि दोनों फोन आप अगर साइड बाय साइड देखिए दोनों ही अच्छे हैं। अगर आपको ज़्यादा अच्छा एक डिस्प्ले चाहिए तो ऑब्वियसली आपको इन्फिनिक्स के साथ जाना चाहिए, बट ओवरऑल अगर आपको स्टॉक लाइक एक एक्सपीरियंस चाहिए यूआई के अंदर तो ऑब्वियसली आपको माइक्रोमैक्स के साथ भी जा सकते हैं। आई होप आपका video अच्छा लगा। video अच्छा लगने पर video में एक लाइक देकर हम लोगों का ये video का लाइक टारगेट जो 50 रखा गया वो जरूर फील कीजिए, कितना पसीना है। कुछ भी चीज़ जानना है नीचे कमेंट सेक्शन है, जाइए कमेंट कीजिए, कमेंट के आंसर देने के लिए ट्राई करूंगा। चैनल में नए पर चैनल सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए, तो आपको भी इस तरह video मिलते रहेगा, हम लोगों को भी जो चैनल ग्रो करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा। पसीना देखिए कितना, ये काम प्लीज़ कर लीजिए, पंखा बंद करके कर रहा हूँ। एंड ये video शेयर कर सकते हैं friend colleague member family member के साथ। फिर एक नया video मुलाकात होने जा रहा है, तब तक के लिए stay safe, tata bye bye.